Prop का क्या अर्थ होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Prop का इस्तेमाल noun और वर्ब दोनों तरीके से किया जा सकता है। noun के रूप में Prop का अर्थ होता है स्तंभ, खंभा, उपकरण, सहारा, रोक, आधार, सामग्री, अंधे की लकड़ी या आश्रयदाता। वर्ब के रूप में Prop का अर्थ होता है समर्थन करना, संभालना, अवलंबन देना, टिकाना, रोकना या आड़ लगाना। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि सत्य बिना सहारे के खड़ा रहेगा तो आप कहेंगे truth will stand without a prop. Truth will stand without a prop. या अगर आप ये कहना चाहें कि हमें लकड़ी की चौकी से छत को सहारा देना था तो आप कहेंगे we had to prop up the roof with a wooden post. We had to prop up the roof with a wooden post. या अगर आप ये कहना चाहें कि सरकार अक्षम उद्योगों को बढ़ावा देने से इनकार करती है तो आप कहेंगे the government refuses to prop up inefficient industries.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।